चलिए, हर्याना में चुनावी अखाडा सज गया है, सभी दल मैदान में हैं, हर्याना विदान सभा चुनाव में वोटिंग को अब एक महीने से भी कम का वक्त बचा है ऐसे में बीजेपी कॉंग्रेस दोनों ने उमीदवारों की अपनी पहली पहली लिस्ट जारी कर दी हर्याना विदान सभा चुनाव में आज के दो बड़े अपडेट जो आपके सामने रखें आज से कॉंग्रेस उमीदवार विनेश फोगाट का चुनावी अभियान में उतरना अपने ससुराल की सरजमी पर जा करके लोगों से वोट अपील करना उनका आशिरवाद लेना कॉंग्रेस ने विनेश को जिंद की जुलाना सीट से उमीदवार बना है पहुँच करके किस तरीके से उनका जोरदार स्वागत हुआ वो तस्वीर इंपोर्टेंट है और दूसरा अपडेट कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी के गड़वंधन को लेकर के है सूत्रों का कहना है कि दोनों ही पार्टी के नेताओं में गड़वंधन को लेकर अब बात सकारात्मक हो चुकी है कल तक हरियाना में गड़वंधन का एलान भी हो जाएगा और सूत्र ये भी बता रहे हैं कि आम आदमी पार्टी 5 सीटों पर नेकोशियेट करने के लिए तयार हो सकती है हलाकि आपकी तरफ से अगर 10 के बजाए 5 सीटों पर बात बनती है तो अपनी पसंदीदा यानि फेवरेट सीट चुणने पर बनेगी दोनों खबरों पर विस्तार से बात करेंगे लेकिन उससे पहले जो बड़ी खबर है वो हम आपको बताते चलें ये दोनों बड़ी इंपोर्टेंट तस्वीर है आज की डेट में अगर आप देखें क्योंकि कल तक और इवन आज भी आम आदबी पार्टी की ओर से बयान दिया जा रहा था विनेश ने जुलाना पहुँचकर ये कहा लोगों का प्यार मिल रहा है विनेश ने ये बाते कहीं कॉंग्रेस उमीद्वार जुलाना सीट से तो अच्छा लग रहा है जिमेदारियां दिल से निभाऊंगी लोगों का प्यार मिल रहा है ये है आगाज कदम रखने के साथ ही किस तरीके से उन्हें आशिरवाद और प्यार मिला इससे गदगद नजर आई विनेश और हरियाना के दो पहलवानों का जिक्र बहुत जरू कॉंपुनिया कॉंग्रेस में शामिल होते ही इनकी पॉलिटिक्स अन है शुरू है दोनों ने कुष्टी संग के पुर्व अध्यक्ष ब्रजभूशन शरण सिंग जो पुर्व सांसत दी रहे हैं उनके खिलाफ मोचा खुला था गंभीर आरोप लगाए हैं लेकिन जब कॉ बाद इंपॉर्टन्ट है और मुझे जब अपनी बात रखने का मौका मिला था तो मैंने कहा था इसमें कांग्रेस सामिल है राहुल जी सामिल है प्रियंका जी सामिल है और ये सारी योजना दीपेंदर हुड़ा नहीं भूपेंदर हुड़ा निम्मिल करके ये योजना इन्होंने रची थी इसके पी करती है कुष्टी संग पर इनका कपजा क्योंकि 2012 में मैंने इन ही को हरा करके और उस समय मुझे 47 मत मिले थे और इनको मातर 3 मत मिले थे इन ही को हरा करके मैं कुष्टी संग पर कह लीजिये कि हम लोगों का कपजा हुआ था और ये सारी योजना बहुत दिन से चल लई थी उसके पीछे एक मनसा थी कि कुष्टी संग पर कपजा और भारतिय जन्ता पार्टी पर हमला और मैंने उसी सिमय कहा था ये जूट है और ये एक राजनितिक खडियंत्र है और आज खुल करके ये बास सामने आ गई कि ये खडियंत्र था, कांग्रेस का था, प्रियंका जी का था, राहूल जी का था, भुपंदर हुड़ा था, दिपंदर हुड़ा का था ये पूरी कांग्रिस की एक साजिस थी जो हमारे खिलाब की गई अब तो वो चुनाओ लड़ने जा रही है विनेश अब तो आपके लीग में शामिल हो जाएंगी चुनाओती कितनी बड़ी है नेता नेता वरसेज देखिए अब हवाएं ही करेंगी रोसनी का फैसला अब हवाएं ही करेंगी रोसनी का फैसला जिस दिये में तेल होगा वो तिया बच जाएगा अब आएं हैं तो देखेंगी ये दुनिया क्या है सच्चाई से सामना करना पड़ेगा जूट इसमें नहीं चलेगा जनता के सामने जाना पड़ेगा जनता को हिसाब देना पड़ेगा आपने डेड़ दो साल तक हिंदुस्तान के कुष्टी को बरबाद करके रख दिया आज ओलंपिक में मात्र एक मेडल आया है और मैं बताना चाहता हूं कि अगर इन्होंने पांच अच्छा मेडल होते और यह मैं नहीं लाता हमारे बच्चे इतने अच्छे हैं जूनियर बच्चे अभी देखिए एक बच्ची वर्ड चंपियंशिप में हर्याना की बच्ची गोल्ड मेडल लेकर के आई है यह अब यह कुष्टी किसी एक ब्यक्ती की मोहताज नह और देखे विनेश फोगाट और बचरंग पुनिया के कॉंग्रिस में शामिल होने पर सियासी तपिश बढ़ गई है जॉइनिंग के बहाने बीजेपी ने मोर्चा खोल दिया है ब्रजबूशन शरन सिंग भी मैदान में है तो जवाब देने के लिए बचरंग पुनिया भ और अब वो कॉंग्रिस में चले गए हैं ये एक तरीके से वो कह रहे हैं कि वो सही साबित हुए और वो कह रहे हैं कि सच्चा ही जो है वो सामने आ गई है आप इस पर उन्हें क्या जवाब कि कोई किसी भी पार्टी में जाए जो उसके उपर आरोप लगे है इसका मतलब वो सबसीद हो जाते हैं कि वो साफ है उससे पहले भी उस पे चुरासी मुकद में हैं खिलाडियों लगाए उससे पहले भी तो वो क्या साब सभी के थे दूसरी चीज मुझे लगता कि मीडिय कि अधिया ने ही उनको स्टार बना रखा है बार बार में उसका नाम लेके कि भई बरिज भुसन जी ये बोल रहे है जिस आदमी ने महिला खिलाडियों के साथ सेक्शो अरास्मेंट की है वो मेड टीवी मीडिया पे बोल रहा है पूरे देश के सामने कि हाम एक लड़की को गले लगा है उस ने सहीज महसूस किया तो आप इसको क्या मान रहे है उग जो आदमी अपने मुझ से बोलागी एक लड़की को गले लगा है उसने सैज महसूस किया इससे बड़ा और सबूत क्या चाहिए यही तो वो कह रहे हैं वो सियासत में है जब उन पर आरोप लगे और किसी पर भी आरोप लगते हैं वो आरोपों को जुटलाता है वो कह रहे थे कि कॉंग्रेस उनके खिलाड़ी कॉंग्रेस कर रही है बीजेपी के तो हाला कि आये नहीं लेकिन हमने तो एक आदमी को भी निचन ने दिया कि हमारा ये राजनिती कोई मुद्दा नहीं है हमें एक आदमें खिलाब लड़ रहे हैं हमें इन बेटियों के साथ गलत वा उसके लिए उस आदमी को फैंटेशन से दूर होना चाहिए त किरिफ ये लड़ाई थी लेकिन वह जवर दसती बीजेपी ने अपने उपर वो लड़ाई लेकि पूरी उसको बचाव करने के Lड़े बुद आपने उपर लड़ाई लेकि पूरे बीजेपी recycler tradition से एंग अब Alisu में आगये तो यह एक एक शक्स के खिलाफ लड़ाई और अब एक पार्टी एक सरकार के खिलाफ लड़ाई देखिए वो बीजेपी न उसी टाइम अपने उपर ले लिना अगर वो खिलाडियों सपोर्ट करने तो हमने तो लेटर लिखे थे उनके सांसदों को कि भई आप आईए कोई भी सांसद आ है और यह लोग बिना बोले भी हमारे साथ खड़े हुए तो इसका मदलब आप क्या देख रहे हैं पूरा देश देख रहा कि भई आप जो बेटियों का सोशन करें आप उसके साथ खड़े हैं तो यह लगा ना तो ऐसे लोगों के साथ हम जा के क्या करें हम जवानाज पे हैं खिलाड याज रोड पे हैं तो उस पार्टी के साथ हम जुड के क्या करेंगे